नमस्कार, आप देख रहे हैं KHABAR MEDIA। दोस्तों, इस वक्त की एक बहुत बड़ी खबर सीधे निकल कर आ रही है आर्यन खान केस में, जिसके बारे में मैं आप सभी को बताने जा रहा हूं। इस खबर को देखने के बाद आप सभी को पता चल जाएगा कि आर्यन खान को रियल में ही फंसाने की कोशिश की गई थी और आर्यन खान से बदला लेने के तहत एक बड़ी कार्रवाई को अंजाम दिया गया था। दोस्तों, अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट का और हाई कोर्ट का एक बहुत बड़ा बयान आया है, जिसमें हाई कोर्ट ने काफ़ी सारी बातें साफ कर दी हैं और जिससे ये लग रहा है कि आर्यन खान केस में कोई भी सबूत सामने नहीं निकल कर आया और ऐसा लग रहा है कि आर्यन खान को सिर्फ और सिर्फ फंसाने की प्लानिंग की गई थी। तो क्या है पूरी खबर, जानने के लिए आपको हमारी वीडियो को अंत तक देखना ही होगा। दोस्तों, आर्यन खान जब अचानक से ही पकड़े गए तो हर किसी को हैरानी हुई और शायद किसी को विश्वास भी ना हुआ हो कि शाहरुख खान का बेटा आर्यन खान भी NCB के चंगुल में आ सकता है। लेकिन इसके बाद ये केस इस तरह से तुल पकड़ता गया कि देखते ही देखते ये केस बहुत तेजी से आगे बढ़ता गया और आर्यन खान को 28 दिनों तक इस केस में जेल की सजा भी काटनी पड़ी। लेकिन अब एक बार फिर से कोर्ट की तरफ से बड़ा बयान आया है, तो आप वीडियो को अंत तक देखिएगा। आर्यन खान की जमानत से जुड़ा डिटेल ऑर्डर आया सामने। कोर्ट ने कहा अपराध के लिए प्लान बनाने का कोई सबूत है। क्रूज ड्रग्स मामले में शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान को हाईकोर्ट जमानत दे चुका है। वहीं जमानत से जुड़ा बॉम्बे हाईकोर्ट का विस्तृत आदेश भी आ चुका है, जिसमें हाईकोर्ट ने कहा है कि ऐसा कोई सबूत नहीं है जो ये दिखाता है कि आरोपियों ने अपराध करने के लिए योजना बनाई हो। हाईकोर्ट का कहना है कि आर्यन और अरबाज मर्चेंट स्वतंत्र रूप से यात्रा कर रहे थे। हाईकोर्ट ने आगे कहा कि अभियोजन की ओर से कहा गया है कि आरोपियों ने एनडीपीएस अधिनियम के तहत अपराध करना स्वीकार किया है। अगर ये मान भी लिया जाए, इस मामले में अधिकतम एक साल की सजा होती है और आरोपी पहले ही 25 दिनों की सजा तो काट ही चुका है। उनका मेडिकल परीक्षण भी नहीं किया गया था ताकि यह निर्धारित किया जा सके कि क्या उन्होंने संबंधित समय पर नशीली दवाओं का सेवन किया था। ड्रग्स मामले में शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान शुक्रवार को NCB दफ्तर में हाजिरी लगाने पहुंचे। डेढ़ बजे आर्यन दफ्तर पहुंचे थे और हाजिरी लगाकर 10 मिनट में ही वो वापस आ गए। लेकिन अब देखिए, आर्यन खान पर यह बहुत बड़ा चौंका देने वाला खुलासा है, क्योंकि कोर्ट की तरफ से अब NCB अधिकारियों को फटकार लग सकती है, क्योंकि अब कोर्ट ने यह स्वीकार कर लिया है कि आर्यन खान को सिर्फ और सिर्फ फंसाने की कोशिश की गई, क्योंकि आर्यन खान ने ऐसा कोई सबूत नहीं मिला है कि ड्रग्स लिया हो। अब जब सबूत नहीं मिला तो फिर आर्यन खान को जेल में क्यों रखा गया, कोर्ट ये जानना चाहता है। इसके अलावा कोर्ट ये भी जानना चाहता है कि अगर आर्यन खान ने कुछ गलत नहीं किया था तो फिर आर्यन खान से क्या दुश्मनी निकाली गई, क्या NCB के अधिकारियों ने सिर्फ और सिर्फ इस वजह से आर्यन खान को गिरफ्तार किया ताकि वो भी पॉपुलर हो सके शाहरुख खान की वजह से। तो इस तरह के सवाल अब कोर्ट ने पूछ लिया है NCB के अधिकारियों से, और NCB के अधिकारियों ने यह तक कह दिया है कि आर्यन खान के खिलाफ ना ही तो कोई सबूत मिला है, ना ही उसने कुछ गलत किया था। और इसके अलावा अगर NCB को शक भी था आर्यन खान पर तो फिर उसका मेडिकल टेस्ट क्यों नहीं करवाया गया उस समय जिस समय आर्यन खान की गिरफ्तारी हुई थी, पता चल जाता कि उसने ड्रग्स लिया था या फिर नहीं। तो इस तरह से कोर्ट ने अब NCB के अधिकारियों को फटकार लगाई है। इस पर आपकी जो भी राय है कमेंट करके बताना, साथ ही वीडियो को लाइक करके शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।